Seven habits of highly effective people, ये आपने एक बुक जरूर पढ़ी होगी या सुनी होगी स्टीफन कोवी की, ठीक है। इस बुक में सात ऐसी आदतें बताई गई थी जिससे कि बहुत ज़्यादा जो मशहूर लोग हैं या बहुत ज़्यादा सक्सेसफुल लोग हैं वो करते हैं। आज हम ऐसे ही आयुर्वेद में बात कर रहे हैं seven habits of highly skin diseased person. जी हाँ, आप में से ऐसे लोग जिनको स्किन की बीमारी है या फिर त्वचा की कोई ना कोई बीमारी है, चाहे वो आपको एक्जिमा हो, सोराइसिस हो या फिर आपको फंगस इन्फेक्शन हो, किसी भी टाइप का आपको स्किन रिलेटेड कोई भी तकलीफ है, तो ये सात आदतें अगर आप कर रहे हैं तो आपको आज ही बंद कर देनी चाहिए। और आप में से ऐसे लोग जिनको कि अभी स्किन की बीमारी है नहीं पर चाहते हैं कि फ्यूचर में भी आपको चर्म रोग रिलेटेड कोई भी तकलीफ ना हो, तो इन आदतों से आपको बच के रहना चाहिए। वो आदतें क्या है जानेंगे इस वीडियो में। स्वागत है आप सभी का Mishraveda में। मेरा नाम है dr arun mishra, मैं आयुर्वेदिक एमडी डॉक्टर हूँ और मुंबई में प्रैक्टिस करता हूँ। आज हम बात कर रहे हैं सेवन ऐसी आदतों के बारे में जो आपके स्किन को बर्बाद कर सकती हैं या आपको चर्म रोग इतने सारे हो जाएंगे कि आप थक जाएंगे उसे ठीक करते करते। क्योंकि आयुर्वेद में स्किन डिसऑर्डर के बारे में चरक जो संहिता है, चिकित्सा में सर्वश्रेष्ठ मानी जाती है चरक संहिता को। चरक संहिता सूत्र स्थान के चैप्टर नंबर 25 में उन्होंने दुनिया की सबसे बेस्ट चीज़ों की लिस्ट दी है। उसमें उन्होंने लिखा है कुष्ठ दीर्घ रोगाणाम श्रेष्ठम। कुष्ठ दीर्घ रोगाणाम श्रेष्ठम शब्द का मतलब होता है कि कुष्ठ मतलब स्किन की जो भी बीमारी है, कुष्ठ मतलब केवल लेप्रेसी नहीं होता, स्किन रिलेटेड जो भी बीमारी है वो सबसे ज़्यादा दीर्घ रोग मतलब सबसे लंबे चलने वाली जितनी भी बीमारियां हैं उसमें स्किन सबसे नंबर वन रैंक पे आती है। इतने लंबे समय तक चर्म रोग चलते हैं। तो वो सात आदतें कौन सी है जो आपकी स्किन को बर्बाद कर सकती है? आदत नंबर वन, दिवा स्वप्न। दिवा स्वप्न का मतलब होता है दिन में सोना, दिन के समय पे नैप लेना। आप में से ऐसे लोग जिनको पसंद है कि ठीक है सुबह काम वाम किया, दोपहर को खाना खाया, अब चलो मस्त एक आधे एक घंटे की नींद लेते हैं। और हमारे तो कई पेशेंट जो तीन तीन चार चार घंटे की भी नींद मार लेते हैं। तो अगर आपको दिन में सोने की आदत है तो आपको स्किन के लिए बिल्कुल भी अच्छी नहीं है। क्यों? क्योंकि दिन में सोने से आपके शरीर में जो तीन दोष होते हैं, वात पित्त कफ, ये तीन के तीनों बिगड़ते हैं। इनमें से भी स्पेशली कफ और पित्त, ये दो दोष हैं जो सबसे ज़्यादा बढ़ जाते हैं। और ये दोनों दोष बढ़ के कहाँ जाते हैं? तो हमारे शरीर में सात धातुएं होती हैं, रस, रक्त, मांस, मेद, अस्थि, मज्जा, शुक्र। उसमें से रक्त धातु और मांस धातु, ये दो धातु के अंदर ये जाने का काम करते हैं। अब जितने भी चर्म रोग होते हैं वो मेनली रक्त और मांस, ये दो धातु खराब होने पर ही होंगे। तो आपको चाहे स्किन पे मोटे मोटे बॉइल्स हो रहे हो, पस हो रहा हो, चेहरे पे पिंपल्स आपके आ रहे हो, या फिर मेलिज्मा की तकलीफ हो गई हो, बहुत ज़्यादा खुजली होती हो, बार बार फंगस इन्फेक्शन होता हो, ठीक, किसी भी टाइप का अगर आपको चर्म रोग है और अगर आप दिन में सोते हैं तो वो आपकी तकलीफ बढ़ा देगा। दिन मतलब सूरज उगने से लेकर सूरज डूबने तक का। तो आप में से ऐसे लोग जो सुबह दस बजे सो के उठते हैं और सोचते हैं नहीं हम तो दोपहर में नहीं सोते, वो भी दिन में सोना हुआ। तो दिन में सोना आपके लिए अच्छा है नहीं, अगर आप अपनी स्किन की बीमारी को ठीक करना चाहते हैं तो। आदत नंबर दो, श्रमदूत शीतंबु सेवनम, ऐसे करके एक शब्द लिखा है जिसका मतलब होता है, जिसका मतलब होता है कोई भी एक्टिविटी करने के बाद तुरंत ठंडा पानी पीना। तो आप में से ऐसे लोग जो बहुत ज़्यादा हैवी एक्सरसाइज करते हैं, या आप में से कई लोग को आदत होगी कि धूप से आए और धूप से आने के बाद तुरंत फ्रिज खोलते हैं, फ्रिज खोलने के बाद चिल्ड पानी की बॉटल निकालते हैं और गट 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 करके अंदर ले लेते हैं। या कई लोग आप में से जो सेल्समैन होंगे या धूप में काम करने वाले होंगे, धूप में सब्जी फल वल कुछ भी बेचते होंगे, जब बहुत ज़्यादा गर्मी लगती है तो एक जाते हैं दस रुपये की ठंडी सी पानी की बॉटल लेते हैं या कोल्ड ड्रिंक लेते हैं और ले लेते हैं। आप में से ऐसे लोग जो भी, भी आपका शरीर अगर गर्म है, चाहे वो जिम में एक्सरसाइज कर रहे हो तब, या फिर कभी भी आप धूप से घूम के आए हैं और धूप से घूम के आने के बाद आपका शरीर एकदम गर्म है और आप अगर चिल्ड ठंडा पानी पियेंगे तो आपके शरीर में जो तकलीफ़ है स्किन डिसऑर्डर की, वो बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगी। एक और कंडीशन इसमें यह भी लिखी है कि अगर आप किसी कारण से डर गए हैं, किसी भी कारण से आपको डर लग गया है, कोई न्यूज़ सुन ली थी या फिर अचानक से कुछ कार गाड़ी आपने देख ली तेज़ी से आते हुए और डर गए, कोई हॉरर मूवी देख रहे हैं आप और उस टाइम पे अगर ठंडा पानी पी रहे हैं, ये भी स्किन के लिए अच्छा नहीं है। इन सारी कंडीशंस पे अगर पानी पीना ही है तो ल्यूक वार्म, हल्का गुनगुना पानी पीना चाहिए। गर्म बॉडी ठंडा पानी, चाहे वो व्यायाम करके हुआ हो, धूप में घूम के आने के कारण हुआ हो, पीना आपके स्किन को बर्बाद करेगा। आदत नंबर तीन जो आपके शरीर को बर्बाद कर सकती है वो है शीत उष्ण चीज़ों का एक साथ कॉम्बिनेशन लेना। आप बोलेंगे हम तो ठंडा गर्म एक साथ नहीं खाते। जी हाँ, बहुत सारे लोग खाते हैं। जैसे कि अभी ठंडियों का मौसम चल रहा है, मस्त बहुत सारी जगह पे शादी हो रही होगी। अब शादी में जाके हम सबसे पहले क्या करते हैं, तो सबसे पहले तो हम जाके ढूंढते हैं सूप कहाँ पर है, Chinese soup, manchow soup, tomato soup. तो हम जाके सबसे पहले सूप मारते हैं। इसके बाद फिर खाना खाने के बाद खाने के एंड में हमें क्या चाहिए, एक ठंडी सी आइसक्रीम। बिना आइसक्रीम खाए शादी थोड़ी पूरी होती है। तो खाने की शुरुआत हुई है आपकी गरम सूप के साथ और उसके साथ आप अगर आइसक्रीम लेंगे तो वो आपकी स्किन को बर्बाद करेगा। चलिए, और कुछ लोग की आदत होती है, वो क्या करते हैं कि डोसा लेते हैं, ठीक है, तो गर्मा गर्म साउथ इंडियन डोसा या फिर मसाला डोसा, उपमा, इडली, कुछ भी मसाला इडली, ऐसी कोई भी चीज़ मंगाई और उसके साथ लेते हैं मस्त कोल्ड ड्रिंक, ठंडा चिल्ड कोई भी जो कोल्ड ड्रिंक सॉफ्ट ड्रिंक मिलती है वो लेते हैं, ठीक। तो यहाँ पे गरम डोसा चालू रहता है और साथ में ये जाते रहता है। या कई लोग को गर्मा गर्म पनीर, चिली पनीर ये सब खाने के बाद एसिडिटी ना हो तो उसके बाद कोई ना कोई कोल्ड ड्रिंक मार देते हैं। तो ऐसा ठंडा या गर्म अगर आप एक साथ में ले रहे हो कि गर्म भी खाया तुरंत ठंडा भी खाना चालू हो रहा है, तो वो आपके शरीर में तकलीफ बढ़ा देगा, आपके लिए अच्छा नहीं है। स्पेशली ऐसे लोग जिनको खाने के बाद चाय पीने बहुत पसंद है कि खाना खाया और चाय भी साथ में चालू है, खाने में ठंडी चीज़ें थी और आइसक्रीम वाइसक्रीम और यहाँ पर चाय चालू है, वो आपकी तकलीफ बढ़ा देगा। आदत नंबर चार, खाने के बाद व्यायाम करना। जी हाँ, आप में से ऐसे लोग जिनको ऐसा है कि ठीक है आ, मुझे सुबह टाइम नहीं मिलता है एक्सरसाइज के लिए, तो मैं क्या करता हूँ या क्या करती हूँ कि मैं दोपहर को दो बजे एक बजे खाना खा लेती हूँ और चार बजे मेरे योगा टीचर आते हैं या चार बजे मैं जिम जाती हूँ। ऐसे करके जिनकी आदत है वो भी अच्छा नहीं है। अगर आपने कोई खाना खाया है और वो आपका अगर खाना हजम नहीं हुआ है और तुरंत खाना खा के एक्सरसाइज के लिए, या कई लोगों को प्री वर्कआउट की आदत होती है, ठीक, तो खाने के पहले कुछ ना कुछ खा, केला वेला ये सब स्वीट वीट खा रहे हैं और फिर एक्सरसाइज करने बैठे हैं, तो भोजन करके या खा के तुरंत एक्सरसाइज करना वो आयुर्वेद में मना है, आपके ब्लड को ख़राब करता है, मांस धातु को ख़राब करता है, स्किन के रिलेटेड डिसऑर्डर्स आपके बढ़ा सकता है। आदत नंबर पाँच जो स्किन को बर्बाद करती है वो है खाने के बाद मैथुन करना या फिर सेक्सुअल एक्टिविटी करना। बहुत सारे लोग ऐसे होते हैं कि जस्ट खाना खाया और खाने खाने के बाद अगर आप किसी भी टाइप की सेक्सुअल एक्टिविटीज़ करते हैं, चाहे वो रिलेशन बनाना हो, चाहे वो मास्टरबेशन हो, हस्त मैथुन हो, कुछ भी तरह की आप तुरंत खाना खाया है और वो एक्टिविटीज़ कर रहे हैं तो वो आपकी तकलीफ बढ़ा देगा। मिनिमम तीन घंटे का इनका गैप होना चाहिए, अदरवाइज ये भी स्किन डिसऑर्डर को बढ़ाने का काम करता है। छठी आदत जो आपके स्किन को बर्बाद कर सकती है वो है गलत पंचकर्म कराना। जी हाँ, आप बोलेंगे पंचकर्म तो अच्छे होते हैं ना, शरीर की सफाई होती है, पर आयुर्वेद में सही पंचकर्म सही कंडीशन पे करने के लिए बोला गया है। जैसे कि बहुत सारे लोग क्या गलती करते हैं कि पेशेंट होता है वमन का, ठीक, अब कई आयुर्वेद के 90 परसेंट से ज़्यादा आयुर्वेद के डॉक्टर वमन कर्म कराने से बहुत बार डरते हैं, क्योंकि वमन कर्म में बहुत सारी टेक्निकलिटीज़ होती है, कई बार वमन कर्म के साइड इफेक्ट्स भी हो सकते हैं। तो कई लोग बोलते हैं ठीक है आप वमन मत कराओ, विरेचन करा दो। या स्किन का पेशेंट था, एसिडिटी का पेशेंट था, उसको करना था वमन, वमन ना कराकर उसको दे दिया बस्ती कि नहीं नहीं आप बस्ती ले लो सब ठीक हो जाएगा। तो ये क्या हुआ, गलत पंचकर्म, इससे और आपकी स्किन की बीमारी बढ़ जाएगी। इसी में क्या होता है, कई बार लोग सुबह मस्त तीन चार ग्लास पानी पीते हैं, गले में उंगली डालते हैं और उल्टी कर दिया, उनको लगता है वमन कर्म हो गया। जी नहीं, ये वमन कर्म नहीं है। वमन कर्म में पेशेंट को पहले चेक करते हैं, उसको दीपन पाचन रुक्षण औषधियाँ कुछ दिन देते हैं, फिर पाँच चार से पाँच दिन घी पिलाते हैं, एक से दो दिन मालिश करते हैं, फिर वमन कराने के बाद वो भी सुबह छः से दस बजे के बीच में, और उसके बाद पाँच दिन का रेस्ट देते हैं। तो इतना लंबा ये प्रोसीजर होता है, केवल घर पे पानी पिया उल्टी कर दिया, घर पे पानी पिया लूज मोशन कर दिया, ऐसा नहीं होता। तो वाटर एनिमा ले लिया, आयुर्वेद का नाम सुन के पानी पी के लूज मोशन कर दिया, पानी पी के उल्टी कर दिया, इसको गलत पंचकर्म बोला है और इससे बहुत सारे बीमारियां बोली हैं जिसमें खास करके स्किन डिसऑर्डर बहुत ज़्यादा होते हैं। और लास्ट आदत जो आपकी स्किन को बर्बाद कर सकती है वो है नेचुरल अर्जेस को रोकना। नेचुरल अर्जेस जिनको कि आयुर्वेद में वेग बोलते हैं। तो कई सारी नेचुरल चीज़ें हैं जैसे कि गैस निकलना, ढकार आना, उबासी आना, यूरिन होना, मल पास होना, नींद आना, भूख लगना, ये सारी की छींक आना, ये सब नेचुरल चीज़ें हैं, ठीक है। वॉमिट होना, तो कई लोग को ऐसा होता है कि जब ये चीज़ें आती हैं तो उनको रोक लेते हैं कि अभी यूरिन लगा मैं अभी नहीं, बाद में जाऊंगा, मोशन अभी लगा है नहीं पर पहले मैं मीटिंग कर लूँ या पहले मैं चाय पी लूँ। या फिर कई लोग को ऐसे आदत होती है कि अभी भूख लगी है तो खाएंगे नहीं, जब चार बज जाएगा भूख नहीं थी तब उस टाइम को खा लेंगे। तो ज़बरदस्ती वेगों को रोकना और जब वेग नहीं है उन्हें ज़बरदस्ती पैदा करने की कोशिश करना कि सुबह मोशन आया नहीं है फिर भी ज़बरदस्ती बैठ के ऊ, आ, आवाज़ निकाल रहे हैं कि बस पेट साफ होना ही चाहिए। तो इस तरह की अगर आप एक्टिविटीज़ करते हैं कि जब आपको नींद आई है तब आप सो नहीं रहे हैं, जब आपको भूख लगी है, ये नेचुरल चीज़ें हैं, जब लगी है तब आप करते नहीं और जब नहीं लगी तो इसे ज़बरदस्ती करने की कोशिश करते हैं, तो ये आपके स्किन को, आपके रक्त को या मांस धातु को ख़राब करेंगी। तो ये सात आदतें हैं, अगर आप कर रहे हैं तो आपको अवॉइड करना चाहिए, अदरवाइज़ ये आपके स्किन रिलेटेड जो बीमारी है उसको बहुत ज़्यादा बढ़ाने का काम करेंगे। और अगर ये सात आदतें आप कर रहे हैं, चर्म रोग है, आप इन्हें बंद कर दीजिए और देखिए तीन महीने के अंदर ही आपको कितना अच्छा धीरे धीरे इंप्रूवमेंट देखने मिल जाएगा। ठीक, तो ये तो थी सेवन हैबिट्स जो कि स्किन को बर्बाद करने का काम करती हैं। और आप ऐसे कौन से टॉपिक पे वीडियोस देखना चाहते हैं कमेंट करके हमें सजेशन जरूर दे सकते हैं। तब तक के लिए स्वस्थ रहें, मस्त रहें।